आज हम आपके सामने फिर से ईवीएस का चैप्टर लेके आए हैं एनिमल अराउंड अस या फिर कई जगह इसको सिर्फ एनिमल के नाम से है। उसमें कितना कोर्स है और उस चैप्टर में आपको क्या क्या कवर करना है तो चलिए आइए मैं आज आपको ये बताती हूँ। तो क्लास फर्स्ट में हमें फर्स्ट चीज कवर करनी है वाइल्ड एनिमल्स, जिसमें उनकी डेफिनेशन बतानी होगी और एग्जाम्पल, डोमेस्टिक एनिमल्स, फिर थोड़ा सा बर्ड्स, बर्ड्स इंट्रोडक्शन, जैसे कौन सी बर्ड्स होती हैं, बर्ड्स का साउंड क्या होता है, बर्ड्स कहाँ पे रहती हैं, किससे खाती हैं, और ये सब चीजें जैसे फ्लाई करती हैं। वाटर लिविंग एनिमल्स पे थोड़ा सा बताना है जो पानी में रहते हैं। What we get from animals, हमें एनिमल से क्या मिलता है। पेट एनिमल्स, डोमेस्टिक और पेट एनिमल्स एक ही होता है लगभग, थोड़ा सा डिफरेंस होता है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। फिर इसमें आपको इंट्रोडक्शन देना है एनिमल साउंड का और एनिमल्स के बॉडी पार्ट्स का। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं आपको ये बता दूं वाइल्ड एनिमल्स। वाइल्ड एनिमल्स क्या होते हैं? जो वो, ये वो एनिमल होते हैं जो फॉरेस्ट में रहते हैं, इन्हें हम क्या बोलते हैं? वाइल्ड एनिमल्स। जैसे lion, tiger, wolf, fox, bear, giraffe, hippopotamus, rhinoceros. कुछ एनिमल्स होते हैं जैसे फिश, टर्टल, शार्क, ये सब कहाँ रहती है? वाटर में, इसलिए हम इन्हें क्या बोलते हैं? वाटर लिविंग एनिमल्स। कुछ जो बर्ड्स होती हैं like crow, sparrow, parrot, pigeon, ये कहाँ रहती हैं? ट्रीज में, और ये फ्लाई करती हैं, तो इन्हें हम बोलते हैं बर्ड्स। डोमेस्टिक एनिमल क्या होते हैं? जो एनिमल्स हमारे आसपास हमें दिखते हैं वो होते हैं डोमेस्टिक एनिमल, जो फॉरेस्ट में नहीं रहते, जू में नहीं रहते हैं, जो क्लोज टू अस होते हैं वो होते हैं डोमेस्टिक एनिमल्स। अब मैं आपको इसकी डेफिनेशन पहले बताती हूँ। Some animals live in forest, they are wild animals. For example lion, tiger, wolf, fox. बच्चों को आपने इतना ही लर्न करवाना है। Some animals live close to us, they are domestic animals. Example cow, horse, sheep, buffalo. अब पेट एनिमल्स क्या होते हैं? We keep some animals such as cat, dog with us at home, जिन्हें हम घर पे रखते हैं। काउ, बफेलो को भी रखते हैं। तो ये होते हैं हमारे पेट एनिमल जिन्हें हम घर पे साथ में रखते हैं, जैसे कैट हो गया, डॉग हो गया, फिश हो गया, रैबिट हो गया। अच्छा, एनिमल्स हमें क्या क्या देते हैं? मिल्क हमें कौन देता है? Cow, buffalo. मीट हमें कौन कौन देता है? गोट। यहाँ पे आप शीप भी लिख सकते हो, बट मैंने गोट लिखा है क्योंकि बच्चे कंफ्यूज ना हो। वूल हमें कहाँ से मिलता है? शीप से मिलता है। एग हमें कहाँ से मिलता है? हेन से मिलता है। तो चलिए आइए देखते हैं फिर आगे क्या है। तो सेम वही चीज लिखी है, जैसे मिल्क हमें कहाँ से मिलता है? काउ और बफेलो से। मिल्क हमें किससे मिलता है? मिल्क और मीट कहाँ से मिलता है? गोट और शीप से। हॉर्स, डोंकी और एलिफेंट क्या करते हैं? लोड्स कैरी करते हैं हमारे लिए, लोड कैरी करते हैं।
एग कहाँ, एग और मीट हमें कहाँ से मिलता है? हैन से मिलता है, ये देखिए। अब पेट एनिमल्स क्या होते हैं? We keep some animals such as cat and dog with us at home. अपने घर में हम लोग रखते हैं, वो होते हैं पेट एनिमल, जैसे कैट को रखते हैं, डॉग को रखते हैं, फिश को रखते हैं, रैबिट को रखते हैं। हमें ना टेक केयर, एनिमल्स की केयर करनी चाहिए और हमें हमेशा काइंड होना चाहिए उनके लिए। उनको कुछ परेशानी आए तो उनकी हेल्प करनी चाहिए, उन्हें नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। अब आइए हम देखते हैं आगे क्या है। जैसे वी शुड, हमें क्या क्या करना चाहिए? We should keep water for birds outside our home. हमें क्या है, वाटर रखना चाहिए बर्ड्स के लिए अपने घर के बाहर। We should also feed stray dogs. जो स्ट्रीट डॉग्स होते हैं हमारे घर के बाहर घूमते रहते हैं, गली में घूमते रहते हैं, उनको भी हमें खाना खिलाना चाहिए। तो ये हो गया। उसके बाद आपको बच्चों को क्या इंट्रोडक्शन छोटा सा देना है एनिमल साउंड का। जैसे आपको बताना है, जैसे हम बात करते हैं वैसे बच्चा भी, एनिमल्स भी बात करते हैं एक दूसरे से। और जैसे कुछ एनिमल्स हैं बहुत तेज आवाज बना निकालते हैं, जैसे डॉग, काउ, ये सब लाउड नॉइसेस बनाते हैं, एलिफेंट। जबकि कुछ एनिमल्स होते हैं जो सॉफ्ट नॉइस बनाते, प्रोड्यूस करते हैं, जैसे रैट, स्नेक्स, सॉफ्ट नॉइस। और कुछ जो एनिमल होते हैं उनके स्पेशल नेम्स होते हैं उनके साउंड के, जैसे बर्ड्स क्या करती हैं, चिर्प करती हैं। बर्ड्स के साउंड को हम क्या कहते हैं, chirp. Lion roar, dog bark, cat mew, horse neigh. जो बेसिक हमने साउंड बच्चे को बताए हैं जीके में या पहले भी वो पढ़ चुका है, तो बस वही उतने ही हमें बताने हैं। तो इस तरीके से आप फिर बच्चे को बताइए। देन बॉडी पार्ट्स हमें बताने ब, आ, तो ऑल एनिमल्स जो होते हैं वो अलग अलग दिखते हैं। कुछ जो जमीन पे चलते हैं उनके कितने होते हैं, फोर लेग्स होते हैं। जो बर्ड्स होती हैं उनके कितने, टू लेग्स होते हैं। बर्ड्स किससे फ्लाई करती हैं, विंग्स की हेल्प से फ्लाई फ्लाई करती हैं। फिश अपनी फिन्स की हेल्प से स्विम करती है। एलिफेंट के पास क्या होती है, ट्रंक होती है, लंबी सी सूंड होती है जिससे वो चीजें उठाता है। और कई सारे एनिमल्स की normally two eyes, one nose, two ears and a tail होती है। जैसे आप बर्ड्स में बताइए उनके बीक्स होते हैं, फेदर्स होते हैं, तो ये आपका डिपेंड करता है कि आप बच्चे को कितना किस तरीके से बता रहे हैं। बस कॉमन सा सिलेबस इतना ही है। तो आप बच्चे को ये बता सकते हैं एनिमल साउंड में ये होता है, birds have have two legs, animals which walks on the ground have four legs, bird have wings to fly. और इसी तरीके से fish have fins which help them to swim. तो इस तरीके से आप बताइए एलिफेंट्स में ट्रंक होती है। तो चलिए आइए देखते हैं इसमें जो एक्सरसाइज होती है क्लास फर्स्ट में वो किस तरीके से आती है बच्चों को। जैसे lions lion and tiger live in forest. कहाँ रहते हैं लोग? फॉरेस्ट में रहते हैं।
इस तरीके से आप बच्चे को बताइए। We should be kind to animal, अभी बताया था ना, we should be kind to animals, हमें होना चाहिए, काइंड होना चाहिए। Cat, dog and rabbit are, ये सब क्या है हमारे पेट एनिमल्स हैं क्योंकि ये घर पे रहते हैं। लॉयन, वोल्फ और वाइल्ड एनिमल्स, ये सब क्या है, वाइल्ड एनिमल्स हैं। अब जैसे in the forest we see, forest में हमें कौन दिखता है? शीप दिखती है, गोट दिखती है, काउ दिखती है कि टाइगर दिखता है? टाइगर दिखता है क्योंकि ये वाइल्ड एनिमल है। We get egg and meat from, egg और मीट हमें किससे मिलता है? हेन से मिलता है, गोट से मिलता है, बफेलो से, कैमल से, हेन से मिलता है। हेन एग देती है, बाकी कोई एग नहीं देता है। छोटे छोटे ट्रू फॉल्स आप करवा सकते हैं। ट्रू फॉल्स जैसे wolf is a domestic animal, false. Wolf क्या है? वाइल्ड एनिमल है। Goat and sheep are domestic animal, true. Horse is a pet any, horse is a pet animal. अब इसको आप करवाइए फॉल्स। ये डोमेस्टिक एनिमल है, पेट एनिमल नहीं, घर पे नहीं रखते हैं, वो स्टेबल पे रहता है। A hen gives us egg, true. Fish swim with, uh, fish swim with fins, true. तो इस तरीके की छोटी छोटी एक्सरसाइज आती हैं। डेफिनेशन में बच्चे को आपने सिर्फ यही लर्न करवाना है, वाइल्ड एनिमल्स, डोमेस्टिक एनिमल और पेट एनिमल। बाकी बच्चों को आपने ये लर्न करवाना है एनिमल होम्स और एनिमल साउंड। इसके बाद आप बच्चों को बॉडी पार्ट्स में कोई फिगर नॉर्मली ड्रॉ करवा के दीजिए जिसमें बच्चा आइडेंटिफाई करेगा ये इसकी बीक है, फेदर है, लेग्स हैं, जो भी है, मतलब अगर, अ, एनिमल्स है तो उसकी टेल है, इस तरीके से आप करवा सकते हैं। अगर आपको ये मेरा वीडियो हेल्पफुल लगा है तो प्लीज से लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें। Thank you.